आप लोग को जो टीजीटी पीजीटी में काब्य सास्त्री से संबंधित जो वीडियो दी जा रही है जिसके अंतरगत आप काब्य के घुन पढ़े और आज की क्लास जो आपकी है वा काब्य के दोस्त से संबंधित है इसमें प्रयास करेंगे कि एक ही वीडियो में सब खत्म हो जाए देखते हैं कहां तक हम लोग अपने आपको पहुंचते हैं मासरसती के चरणों में नमन बंदन करते हुए एक क्लास स्टार्ट की जा रही है और इसमें आप लोग यह काब्य दोस्त क्या होता है इस पॉइंट को पकड़िएगा कि यह दोस्त किसे करते हैं और काब्य किसे करते हैं तो काब्य में आपने पढ़ा कि वह रचना जो काब्य लक्षणों पर आधारित होती है उसे ही हम क्या करते हैं काब्य करते हैं अब जिन में यह कुछ दोस्त पाया जाते हैं जिस रचना में इन लक्ष एक आप देखें होंगे िसापुर की बात करें तो इसापुर में एक हमारे रिसी आते हैं जिस रिसी का नाम होता है आचार भरत्मुनी भरतमुनी यह आचार भरतमुनी भाई देखिए देखने में जितना छोटा नाम है इतने छोटे विद्वान नहीं है इन्होंने संस्कृत साहित्य में वैदिक साहित्य के बाद अपने ग्रंद को पंचम बेद का स्थान देने वाले रचनाकार हैं जिन्होंने नाट सास्त्र क इन्होंने जब काब के दोस्समəंधी बात कियी काब दोस्सकिया ने विदी कितने काब दोस्स माना गया है नार्टिस सास्त्र के अंतरगत कितने कावे दोस माना गया है तो आप बताएंगे दस अगर प्रस्ण पूछा जा किसने जो दोसों की संख्या दस माना है तो दस की यदि हम बात कर लें जब दस की बात करते हैं तो इसमें आपका जो भरत मुनी आते हैं इनहीं के समर्थक एक कवी होते हैं जिनका नाम होता है दंडी और दंडी की एक रचना होती है जिसे कहते हैं कावे दर्स कावे दर्स इनकी रचना होती है इस कावे दर्स में भी कावे के दोस दस से ही बताए गए है तो दो कभियों के नुसार आप देख सकते हैं पढ़ सकते हैं कि जो काब वे दोसों की संख्या कितनी होती है दस किसने किसने कहा है यदि प्रस नहीं है आ जाए तो दंडी और भरत मुनी ने काब वे दोसों की संख्या कितनी माना है दस काब वे दोस क्या होता है कि जोह रचन काब्वे दोस के अंतरगत का आया जाता है यदि आचारे भामा की बात करने तो आचारे भामा ने रस ये अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक होते हैं और अलंकार संप्रदाय के ये प्रवर्तक हैं तो इन्होंने अलंकार ग्रंथ लिखा और इस अलंकार ग्रंथ का नाम इन्ह दो मानिये और इनकी संख्या यह हम संख्या की बात कर रहे हैं ना कि इनकी दोस्तों के नाम को बता रहे हैं यदि हम यह देखें जो सरुमान तथ्य होता है जो सब विद्वानों ने माना है और सब विद्वानों ने जो माना कहा कि इसमें ममट के आप ममट की रचना का नाम है काब प्रकास, आप कही बार ये पढ़ चुके हैं और काब प्रकास के अनुसार, ये जो ममठ है, ये सस्किस शाहिति के विद्वान है, इन्हों ने काब दोसों की संख्या कितनी माना है, तीन माना है, और तीन जब इन्होंने मेरे भाई माना, तो तीन में इन्होंने सबसे पहला कहा कि एक होता है सब्द दोस दूसरा होता है अर्थ दोस तीसरा होता है रास दोस देखिए यह मम्मट की बात हम कर रहे हैं मम्मट ने काबे दोसों की संख्या कितनी माना मुख्य रुप से तीन माना है एक सब्द दोस दूसरा अर्थ दोस तीसरा रास दोस अब मम्मट जब अपने इस काबे प्रकास की बात करते हैं तो इसमें जो सब्द दोस होते हैं उन्होंने कहा कि टोटल कितने होते हैं 37 अब सब्द दोस क्या होता है सब्द किसे कहते हैं सबसे बड़ी बात तो यह है तो जो वर्णों का सार्थक मेल होता है उसे ही क्या करते हैं सब्द करते हैं और इन सब्दों में जब अलंकार में हम प्रियुक्त करते हैं किसी रचना में प्रियुक्त करते हैं जब दोस पाया जाता उसे करते हैं सब्द दोस जब अर्थ में किसी प्रकार का जो आप अर्थ निकालते हैं, अर्थ में यदि किसी प्रकार का दोस पाया जाता तो उसे कहा जाता है अर्थ दोस, यदि रस के द्वारा किसी प्रकार का दोस आता है तो उसे कहते है रास दोस, इन तीनों दोसों के आधार पर ममट ने कहा कि होते हैं और सतर दोसों में 37 कहे कि यह सब्द दोस के अंतरगत दोस प्राप्त होता है और उन्होंने अर्थ दोस की अंतरगत कहे कि कुल तेश प्रकार के सब्द अर्थ दोस होते हैं रस दोसों की बात कहती इन्होंने कहा कि 10 दोस होते हैं इस प्रकार इनको जोईन करने के बा इसमें ये बताईए भारतमूनी ने कितने काब दोस्त की चर्चा की है तो उन्होंने दस की चर्चा की है आचारे भावा की बात करते हैं तो इन्हें उन्हों दो प्रकार के रस दोस्तों की बात की है एदुसरों मान तथे देखें जो सभी ने माना है ममट का काब प्रकास होत यदि इसमें थोड़ा से और आगे बढ़ते हैं, यदि आगे और आगे बढ़ने के बाद जैसे देखें, जैसे यदि हम देखें, कि एक केशो दास हिंदी सहित्य के अंतरगत कभी आते हैं, आप केशो दास का नाम लेते ही आप भक्ति काल में पहुँच जाएएगा, और चिंता मड़ी भी, यहीं से समय भिखारी दास, इस सब कभियों की नाम आपको ऐसे लेते ही याद आ जाएगा, तो केशो दास की एक रचना होती है, जो कभी प्रिया, कभी प्रिया में यह एक ग्रंथ है, और कभी प्रिया ग्रंथ है के अंतरगत, इन्हों ने कहा कि जो के अनुसार, कभी दोस की संख्या कितनी है वाइस, और इसी में चिंता मड़ी की बात कर लें, जब चिंता मड़ी की बात करते हैं और कुल्पत मिस्र की बात करते कि इन्हों ने कहा कि तीन होते हैं, और तीन कौन-कौन से होते हैं, एह आपके स्किन पर दिखाई ज़राय, जैसे आपका देखेएगा सब्द दोस, अर्थ दोस और रस गत दोस यह होते हैं यहह आपके काब्वे की जो दोस होते हैं इन दोसों के आधार पर इन कम्यों के आधार पर जो काब्वे रचना होती है काब रचना में चिंता मड़ी और कुलपती मिस्रे ने दोसों की संख्या टोटल बताए बात और जब इसी में भिखारी दास की बात करने तो भिखारी दास भी हिंदी सहित्य के एक महान कभी होते हैं इन्होंने कहा कि जो सब्द दोस हैं और पद्द दोस की अंतरगत जो काब्बे दोस हैं जो काब्बे में दोस हमें प्राप्त होता है पहले सब्द के द्वारा प्राप्त होता है दूसरा वाक्ष के द्वारा प्राप्त होता है तीसरा अर्थ के द्वारा प्राप्त होता है औ और इनकी आधार पर हम यह दोसों की संख्या निर्धारित करते हैं। यदि सो मनाथ की बात करने हैं तो यह भी हिंदी साहितिके हैं। और सो मनाथ ने कहा कि तीन हैं और तीन के आधार पर इन्होंने कहा। अब हम एक एक पढ़ेंगे जो दोस हैं। जैसे इदर हमने कहा कि यह दोस जो आपके सामने हैं आप मुख्य रूप से देखिए सरुमान ने जो तत है, सरुमान ने तत के अंतर गद देखेंगे, तो जो होते हैं वो तीन होते हैं, सब्द दोस, अर्थ दोस और रास दोस. इनी दोसों के आधारप जो सभी ने माना है इनी दोसों के आधारप हम आज जो है इन पर चर्चा करेंगे कि क्या सब्द दोस होता है चुकि सब्द दोस कह देने पर इतना छोटा नहीं, इसमें 37 23 पार्थ होते हैं अर्थ दोस में कुल अप 23 होते हैं और यह है आपके और समय के अंकिने सब्सक्राइख करें Pin कौन कौन से दोस्त कितने प्रकार का होता है कितने प्रकार के दोस्त आपको दिखाई देता है यदि सब्द दोस्त की बात करने पेपर में आपको सामाने तौर पूछ दिया जाए कि काब्य के कितने दोस्त होते हैं तो आपको बताना है तीन ही दोस्त बताना है कौन कौन सब् बात करें मेरे मित्र यदि इसमें हम बात करते हैं जैसे यदि यह देखिएगा पहला पॉइंट है सब्द दोस पहला पॉइंट है आपके सामने सब्द दोस अब सब्द दोस हम पढ़ेंगे कि सब्द दोस होता क्या है किसे कहते हैं सब्द दोस सबसे पहले तो यह जानना मु दोस पाया जा रहा है तो इसमें इस दोस के अलामा दोस की प्रकार का इस सब्द का दोस है अब सब्द का जब दोस होगा तो वह मुख्य रूप से प्रकार का होता है, मुख्य रूप से सोल प्रकार का होता है, और एक एक करकीस में जो होते हैं, पहला पढ़ेंगे पद दोस देखिएगा, इसमें यह पद दोसा, चुकि पद किसे कहते हैं सुने लिजीगा, यह देखिएगा एक पद होता है, और सब्द होता है, समास को पूरुपद दुसरे को कहते हैं उत्तरपद अब यह पद भी क्या है एक सब्द निर्माण है एक सब्द है चाहे पूरुपद हो चाहे उत्तरपद हो इसे कहते हैं सब्द और जब इनहीं सब्दों को किसी वाक्य के साथ प्रयोग कर दिया जा किसी भी वाक्य के साथ पद है जो वाखक के साथ हो इसी को परयोग कर दिया जैसे राम है राम जब अकेले है तो सब्द है राम विद्याले में पढ़ रहा है तो यहां प्र. राम हो जायगा सब्सक्रार के मारे निप्ड़ करने पर या वाथ की Q到 के बारे मेर adequate जाएगा किसे में किस प्रकार का दोस होता है और सभी दोसको एक एक करके हम आसानी से इसमें पढ़ेंगे जैसे देखिए एक सब्द आ रहा है शुरुति कटू दोस शुनने में कडवा लग रहा हूँ, कोई सब्ध हो अगर कोई काब्ब में कोई रचना की जा रही है और उस रचना के अंतरगत यदि सुनने में वो कटु लग रहा हूँ मीठा नहीं है, मधुर नहीं है, मधुर ये गुण नहीं है तो वहाँ पर जो वह होगा सुरुती दोस होगा, वहाँ पर जो होगा वह सुरुती दोस होगा, यदि थोड़ा से हम आगे वढ़ते हैं, यदि इसमें हम इस चिवत दोस की संसकार दोस की बात करें, इस दोस की बात करें, तो इस दोस के अंतरगत मेरे भाई, जो व्याकरणि नियम होता है व्याकरणडिक नियम देखिएगा व्याकरणडिक नियम होता है और इस नियम के विरुद्ध कोई काम हो रहा है तो उसे कहते हैं चीवत संसकार दोस अई इसमें जो हता है सुनने सुनने में यदि किसी प्रकार का किसी प्रकार की कमी किसी प्रकार की यदि कमी मह प्रिएक्ततत्व की बाद करें तो इसके अंतरगत क्या होता है इसके इंतरगत यदि काब में अप्रचलित सब्द का प्रयुक किया गया है यदि काब्व कोई हो और इस काब्व में आप्रचलित सब्द का प्रयुक किया गया हो तो उसे कहते हैं आप्रिप सब्द दोस कहते हैं यह पद के अंतरगत हम सारे पढ़ रहे हैं तो इसमें जो काब्व होगा और प्रचलित क्या होता है प्रचलित में आपने यही पढ़ा होगा प्रचलित की यदि बात करनें तो प्रचलित में सबसे पहले आपने पढ़ा होगा कि जैसे आप तत्सम के सब्द की बात करें तत्सम यदि हम ततसम की बात करते हैं ततसम सब्द की बात करते हैं अगर इसमें किसी प्रकार का दोस्ट दिखाई दे रहा है और ये sending है जो समाज में नहीं प्राच़्रित किया गया है प्रचलित में देखिए सम तदभव और इसके बाद आप पढ़ते हैं आगत के बाद पढ़ते हैं एक नम्मर दो तीन और इसके बाद आप पढ़ते हैं चोथे पर जैसे आप समासिक सब्द पढ़ते हैं समासिक सब्द पढ़ते हैं समासिक सब्दों का प्रयोग किया जाता है और इसमें फिर एकार्थी पढ़ते हैं फिर इसके बाद आप पढ़ते हैं अनेकार्थी अनेकार्थी सब्द और अनेकार्थी सब्द पढ़ते हैं फिर इसके बाद आता है आपका मुहावरा लोकोक्ति इत्यादी सब्दों का जब हम इसको अप्रचलित होते हैं, जिरों समाज में प्रचलित नहीं थे, जब इसका प्रयोग हम काब्वे में करना प्रारंब कर देते हैं, तो उसे कहते हैं काब्वे दोस कहते हैं, और इनको यह प्रयोग करेंगे, इनकी प्रयोग की फलसुरूप, आपको यह देखना है क्या समाज इन्हें माना है संस्कृत और हिंदी क्या इसे मानी है हमारा समाज यह है संस्कृत भासा और हिंदी भासा क्या इसे माननेता दी है हिंदी भासा माननेता दी है हिंदी भासा द्वारा माननेता प्राप्त है यदि द्वारा माननेता प्राप्त ह तब तो वह प्रचलित है और नहीं प्राप्त है तो क्या है अप्रचलित है जैसे लोटा ओटा की बात करने अगर लोटा ओटा की बात करने तो ओटा सब्नी रथ है कि इसको मानता प्रदान नहीं किया गया है इसलिए यह अप्रचलित सब्द हो जाता है यह थोड़ा से हम आलग आता है नहीं तीसरे नम्मर पर चौथे नम्मर पर एक सब्द आता है और इस सब्द को जो हम कहते हैं इस सब्द को कहते हैं और समर्थ और समर्थ त्वा पद्दोस लेखिएगा यह पद्दोस पद्दोस जिस जिस सब्द के अंतरगत और समर्थता हो और समर्थता का मतलब क्या है एक सब्द की दो अर्थ निकल लें एक सब्द के इसमें एक सब्द के एक सब्द के दो अर्थ निकलें तो वहां पर हो जाएगा और समर्थ तो अब पद दोस के अंतरगत यह आता है यह थी थोड़ा सा हम आगे और बढ़ें एक जो चोथे नमबर पांचमें नमबर होता है पांचमें नमबर पर नहितार्थ होता है इसको नहितार्थ की बात कर लें यह नहितार्थ होता है और नहितार्थ यह पांचमें नमबर पर होता है और पांचमें नमबर की द्वारा य जब हम देखें, तो इसमें औप्रसिद अर्थ हो जता है, इसमें औप्रसिद अर्थ का प्रयोग कर देते हैं, औप्रसिद अर्थ का जब प्रयोग करने लगें, इसे भी क्या कहते हैं, काब बेदोस कहते हैं, औप्रसिद क्या हो, अर्थ हो, तो अभी क्या होता है, औप्रसि अर्थ होगा जब अर्थ होगा तो उसे भी क्या कहते हैं पद दोस कहते हैं मगर कौन सा नीतार्थ जिसके अर्थ नो दिखाई दे रहो हैं जिसके अर्थ प्रसिद नो हो वह अप्रसिद हो उसे क्या कहते हैं नीतार्थ कहते हैं यदि हम आगे बढ़ें आगे बढ़ें एक सब्द आता है जैसे आपका शिक्स नमर्प है और शिक्स नमर्प है निरत्थक निरत्थक कट्वर्ड यह देखिए भढ़ा वाचक संग्या है और जिस के अर्थ निरत्थक दिखाई दे निरत्थक अर्थ बेक तो हो उहाँ पर कौन सब्सब्द दो सो जाएगा आपका निलर्थक कत्व सब्सब्द दो सो जाएगा यदि थोड़ा से इसमें आगे बढ़ें इसमें थोड़ा से आगे बढ़ें यदि हम इसमें नितार्थ सब्द अर्थ की बात करें तो इस अर्थ के अंतरगत जो होगा सब्द होगा उस सब्द का अर्थ जो होगा अलग ध्यन से होगा अलग रूप से बेक्त होगा तो वहाँ पर कौन सा सब्द दो सोगा पज सब्द दो सोगा यदि इसमें थोड़ा से मौर आगे बढ़ते हैं, ज्यादा नहीं कुछ सब्दों के वारा देखेंगे, यदि इसमें हम असलीत्व देखें, असलीत्व पद्दोस देखें, तो इस पद्दोस के अंतरगत मेरे भाई, इस पद्दोस के अंतरगत, यदि हम इसमें जाना चाहे तो जो हैं लज्जा वाले वर्णों, लज्जा वाले वर्णों, इन वर्णों की जब वर्णों द्वरा सब्द का निर्मान हो रहा है, जब इन वर्णों के द्वरा सब्द का निर्मान हो रहा है, तो उसे कहते हैं अस लित्व सब्द दोस्ट, और यह सब्द दोस्ट सब पद कि एक सब्द संदत के अंतर प्रयोग का बांता है यह थोलो से आगे देखते हैं 2डी से नमर पर आता है और तीसरे नमर पा लए कि нас गाता है सब्द दोस 12 या सब्द्दों से ाक कोई स संपना दिया जाता है कोई एक भासा के द्वराई कुछ कर दिया जाता है उसे ही वाक के कहते हैं और वाक के अंतर गत इसमें अर्थ दोसों की संख्या इसमें कुल वाग के दोसों की संख्या की बात करें यदि इसमें हम कुल वाग के दोसों की बात करें यदि कुल वाग के दोसों की बात करें तो जो कुल वाग के दोस हैं देखिएगा कुल वाग के दोस कितने होते हैं एक्टिस होते हैं और एकिस वाक के दोस्तों के अधार पर हम इसका अलग-अलग धर्ण से अलग-अलग दोस निकाल सकते हैं किसमें कावे दोस के अंतरगत यह जी इसमें देखा जाए यह क्या होता है देखेंगा तो सबसे पहले इसमें एक पॉइंट आता है और इस पॉइंट को कहते हैं इस को खेंगे ओर क्रमत्व दोस देखे गार क्रमत्व धोस यह आपका के देखा करम में तुर सब्सक्राइगा लो्क या शास्त के अंतरगत देखें, तो लोक या शास्त के ब्रृुद्र देखेंगे, यहाता है, लोक या शास्त के ब्रिुद्र सास्त्र के विरूद, लोक या सास्त्र के जब विरूद कोई काम करते हैं, लोक या सास्त्र के विरूद, जब कोई कथन नो हो पाए, जो भी काम करें, जो भी रचना करें, जो भी कुछ करें, और यह कथन नो हो सके, कथन नो हो सके, हो सके, किसके अनुसार, यह आपका होता है जिसमें कोई भी कथन कर रहे हैं और जब उस कथन को कहने में क्या है आप लोग सास्त्रे के अंसार लोग रचनाओं के अंसार लोग जो नियम है नियम के अंसार नहीं कर सके नहीं कुछ कर सके तो वह दूस करम हो जाता है दूस करम और अनुकरम मन में क्या होता है इसमें कि भाग में किसी सब्द को लिख दिया जाता है ये क्या होता है एक रूप होता है कि जौक करना चाहने इस दोस्त को करते हैं जो आपका होगा वा अपूस अपूस तुत्वदोस अपूसु तुत्वदोस की बात करने तो अपूसु तुत्वदोस यह दोस कौन सा मेरे मित्र होता है तो इस दोस के अंतरगत आपने पढ़ा होगा आपने जैसे अपने रचनाओं के माध्यम से पढ़ा होगा और इसमें आपको जैसे देखे होंगे कि जब किसी अर्थ में कोई विशेष्टा प्रकट नहों कोई भी अर्थ हो जब कोई भी अर्थ हो जिसमें विशेष्टा प्रकट नहों क्या हो? विशेष्टा प्रकट ना हो तो उसे क्या कहते हैं और पुश्टुत्वदोस कहते हैं तो इस दोस के अंतरगत आप जो होगा आप वह दिखाई देता है यदि इसमें जैसे आप और देखे एक अता है निम्पद सुनिएगा तो यदि हम देखें कि पद के अंतरगत कभी कभी अधिक पद का प्रयोग किया जाता है कभी कभी अधिक पद का प्रयोग किया जाता है और कभी कभी नियून पद का प्रयोग किया जाता है जब कहीं पर अधिक पद का प्रयोग कर दें तो वहाँ पर जो आपका दोस होगा जो आपका वाक की दोस होगा वह आपका अधिक वाक की दोस हो जाएगा जब कहित पन्यून सब्दों का प्रयोग करेंगे, तो हम पन्यून वाक की दोस हो जाएगा, यदि इसी में हम कथित पद की बात कर लें, जो कथित पद होता है, इस कथित पद की बात करें, तो कथित पद जो कहना है, कथित मिन सुता है कहना, जब कहने के उन सारे हम कोई वाक राठी का प्रेूंग करें और एक बार कहें सब्केरा दूबारत दूए aja आठी कई की मिह सब्झत का प्र्यों करें और अनंभीसेस सब्ड़ों को हम दूओ अपका जो दक्रें मेरे मित्र आ जाता है एक रिवाद इसके बाद हम देखे तो हत्वितिΉ एक दोस आता है और इस दोस के अंतरगत जहां छंदों में दोस आता है हत विरित दोस देखिएगा सिर्फ हम मुख्री मुख्री पढ़ना है जो आपकी परिक्षाओं में पूछा जाता है हत विरित दोस की बात कर रहे हैं तो जिसमें छंदो समंधी रचनाओं में दोस पाया जाता है, उसे करते हैं, हर्थ वृत्त दोस करते हैं. अब आगे हम लोग पढ़ेंगे अर्थ दोस, अर्थ दोस क्या होता है, किसे हम अर्थ दोस करते हैं, अर्थ दोस देखिएगा, जब अर्थ दोस क्या होता है, अर्थ दोस, जब किसी रचना के इंतरगत, किसी भी रचना के इंतरगत, अर्थ समंधी दोस होता है, तुसे अर् दोस करते हैं और यह अर्थ तीन सब्सक्तिया होती है और तीनों सब्सक्तियों के माध्यम से यहां पर हम जो अर्थ में दोस निकालने लगे तो वह क्या हो जाता है आर्थ दोस के अंतरक अता है और अर्थ दोस में क्या के है कैसे कैसे हम पढ़ेंगे इस पर हम लोग चर्चा करेंगे और इसमें सबसे पहले जो हम देखेंगे संदिग्द दिखिएगा एक दोस आता है संदिग्द दोस, संदिग्द दोस किसे कहते हैं, संदिग्द दोस, नाम से ही आपको लगभग लगभग या क्लियर हो गया होगा, कि जिस अर्थ में संदे हो, जिस अर्थ में संदे हो, उसे संदिग्द अर्थ दोस कहते हैं, यह अभी दोस दो प्रकार का होत बना हुआ होगा है जिसकी अर्थ की बाद आ चारे भामा की बात करें दंडी की बात करें इन्हों ने कहा जो मन में संसे बना हुआ है। जो मन में संका बना हुआ है संसे बना हुआ है यहीं संसे क्या है कि आपके अर्थ दोस्त को प्रकट करता है और संधी अर्थ दोस्त आपके सामने दिखाई देता है यदि इसमें हम थोड़ा से आगे बढ़ते हैं यदि इसमें हम थोड़ा आगे बढ़ें तो एक दोस्त होता तुसे कश्टार्थ सब्द दोस करते हैं इस माध्यम से इतने देखते हुए आज हम लोग ने सब दोसों किसे समन्दीत कावे दोसों से समन्दीत कुछ हम लोग बाते किलियर किये अब इस कावे दोस से कहां तक प्रस्णम पूछा जाता है किस प्रकार प्रस्णम पूछा जाता है कौन से प्रस्णम आपके जो होते हैं प्रेक्टिस सेट में दिखाई देता है इस पर यदि हम चर्चा करेंगे इस पर बात करेंगे तो गुण दोस का भी परा है जो परियावाची होता भी परीत होता है यदि हम बात करें तो भरत मुने ने दोसों को इस्तिती को भावात्मक माना है इन्हों ने कहा कि जो दोस है जो दोसों की इस्तिती है वह क्या है भावात्मक है और भावात्मक धंधंग से यहां पर जो होता है वेप्त किया जाता है यदि इसमें आचारे भामा की मेरे मित्र बात करें आचारे भामा जो होते हैं ये अवचित अभाव दोस इनों ने बताया है कि जो अवचित होता है जो मन में जो भावनाय अवचित होती है भामा ने कहा कि अवचित्य दोस है दिखिएगा भामा ने कहा कि अवचित्य जो होता है अर्थ दोस होता है और अवचित्य अर्थ दोस के माध्यम से अर्थों में दोस निकला जा सकता है पदों में और काप्यों में दोस निकला जा सकता है यह दंडी की बात करें तो दंडी कहा कि यह जो ख्यार्थ है जो मुख्य अर्थ है और मुख्य अर्थ में विघातक जो होता है यह दंडी की बात करने कापे दर्श की बात करने तो दंडी ने कहा कि जो घातक अर्थ है और घातक अर्थों के दौरा जब आप वहां पर अर्थ निकालते हैं जैसे वी घातक विसेश रूप से घातक सिद्ध हो विसेश रूप से घातक सिद्ध हो वी घातक और यह वी घातक दोस होगा और यह जो दोस है विसेश रूप से आपको वर्थ के द्वारा विसेश रूप से प्रकट हो वह भी क्या होता है एक काबे दोस होता है और इसके बा जिसमें गुणों का भाव होता है, जो गुणों का भाव होता है, वामन ने कहा कि जिसमें गुण का भाव है, वह क्या है आपके अर्थ, थदोस के अंतरगत मेरे मीत्रे आते हैं. इसी की बाद थोड़ा से हम आगे बढ़ते हैं तो यदि रुद्रट की बात करनें जैसे रुद्रट से पर एक और आता है जिसे पुराणों की बात करनें वैदिक साहिति की बात करनें तो इसमें एक अगनी पुराण होता है अगनी पुराण में कहा गया है जब आप किसी रचना को पढ़ते समय लिखते समय उद्वेग हो जाएं तो अभी एक क्या होता है दोस होता है तो अगनी प्रण के अनुसार उद्वेग जो होता है अर्थ दोस होता है यदि पंडित भी सुनात की बात करने है और इनों ने जिन्होंने मममट का समर्धन किया म होने महमट की समर्धन कि फर्त की नगे दोस की बात करें तिन collector वोह कहा की दोस होता तो है जो strang करें कि जो आपके भी सुनात है उन्होंने करें उन्होंने कहा कि जहरस को हानी पहुँचा हो अभी क्या कि अर्थिक में भी इOM तर इक एशकर दोस के अंतर अन team 이야기 कापे दोस्ट की संख्या होती है उपकुल 10 होती है और इसे तिन प्रकार का बताया और उद्रट ने इसे छपीस प्रकार की कापे दोस्ट से समधि बढ़न किया यद्र हम अगनी ुपराणक की बात कर लें तो अगनी पुराण की ऻोके कापने संख्या 11 हो जाती है और वामन के जो दोस्त तीन होते हैं तीन दोसों के अधार पर जो उन्होंने पहला दोस्त बताया पर पदार्धगत और वाक्यार्थ दोस्त और इसके बार पदार्धगत दोस्तों के अधार पर उन्होंने कुल दोसों की संख्या रसों के दोसों की संख् सत्तर होने की फल सुरूप जो आपके सामने दिखाये देता है और आज इसी के साथ हमारे काप वे दोस का ये चेप्टर खत्म हुआ और अगली जो पहले काप इसके पहले आप देख लिजिएगा एक जो वीडियो थी वह काप वे गुण था जिसमें प्रसाद, माधुरे और ओजवून की बात कही गई आज जो हम चार दोस पढ़े और चार दोसों में जो हमने सबसे पहला पढ़ा चार दोसों के अंतरगत जो हमने पढ़ा अजी नहीं चार दोसों को हम लोग पढ़ रहे थे और चार दोसों में सबसे पहले हम सब अर्थगत और रस दोस्त के अंतरगत पढ़े कुछ भी दुआनों ने जो चार दोस्त बताए हैं और चार दोसों के अंतरगत जो हम इसमें देखें तो यह हमारे सामने जो विखारी दास होते हैं इन्होंने एक सब्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् दी जाएगी इसी के साथ आप सभी हिंदी प्रेमियों को जय हिंद जय भारत जय हिंदी सब्सक्राइब